नमस्कार दोस्तों, English With dk में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे tag question. बहुत ही सिंपल सा topic है और बहुत ही कम समय के अंदर कुछ गिने चुने पॉइंट्स के अंदर जो है मैं आपको इस topic को कंप्लीट करवाऊंगा। और विश्वास करना कि आप इसको पढ़ने के बाद tag question से संबंधित आपके मन में किसी भी प्रकार की कोई शंका जो है इस वीडियो के बाद में नहीं रहेगी। तो आप वीडियो को पूरा देखिए और चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे इस वीडियो को और देखते हैं tag questions के बारे में। तो सबसे पहले tag question बनाने से पहले तीन बातें आपको जो है अपने ध्यान में रखनी है। वो तीन बातें कौन-कौन सी है कि हमेशा ही tag question किसी स्टेटमेंट का पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो नेगेटिव बनेगा और नेगेटिव है तो उसका पॉजिटिव बनेगा। नंबर वन बात आपको ये ध्यान में रखनी है। दूसरी बात ये ध्यान में रखनी है कि tag question हमेशा ही पॉजिटिव स्टेटमेंट का नेगेटिव बनता है तो नेगेटिव फॉर्म जो है वो हमेशा ही शॉर्ट नेगेटिव फॉर्म काम में लेनी है, फुल नेगेटिव फॉर्म का यूज आपको नहीं करना है। तीसरी बात आपको ये याद रखनी है कि कभी भी जो है वो नाउन का यूज़ आपको नहीं करना है, इसमें प्रोनाउन का यूज़ जो है वो होता है। तो ये तीन बेसिक बातें सबसे पहले आपको याद रखनी है। और टैग शुरू करने से पहले जो है मैं आपको बता देता हूँ कि जो सेंटेंस के प्रकार जो है, किन किन का सेंटेंस, कौन कौन से सेंटेंस होते हैं जिनका टैग बनता है। तो दो ही प्रकार के सेंटेंस होते हैं जिनका टैग बनता है। एक आपका असर्टिव सेंटेंस होता है जिसमें अफर्मेटिव और नेगेटिव सेंटेंस आते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस होता है उसका टैग नेगेटिव बनता है और नेगेटिव का पॉजिटिव टैग बनता है। और दूसरा प्रकार का सेंटेंस होता है जिसको बोलते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस, और इसके टैग भी हम देखेंगे कि किस प्रकार से बनते हैं। दो ही प्रकार के सेंटेंस जो हैं उनके टैग बनते हैं, प्रश्नवाचक वाक्यों के टैग नहीं बनते हैं। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज के हमारे इस टैग को। और आपको यहाँ पर कुछ शॉर्ट नेगेटिव फॉर्म जो है वो दे रखी हैं, इनमें आपको तीन फॉर्म जो है उनको याद रखना है। बाकी आप इनको जो है वीडियो को पॉज करके इनको अच्छे तरीके से पढ़ लेना, इनको राइट डाउन कर लेना। और ये, ये जो है इसके अंदर इसको भी आपको अलग से याद करना है। और इसके अलावा ये तीन जो फॉर्म है इनको ही आपको याद करना है, क्योंकि एम नोट जो है वो आरंट होता है, ये आपको ध्यान रखना है। सेल नोट जो है उसको सांट बोलते हैं और will not जो है वोंट लिखते हैं। तो ये तीन ही यानी चॉइस आपके ऑपरेटर्स होते हैं, चॉइस हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं, उनमें से आपको इनको तीन को याद रखना है, बाकी को आपको याद रखने की कोई आवश्यकता नहीं है। और आप चाहें तो इसको वीडियो को रोक करके उनको लिख सकते हैं। यदि किसी वाक्य का सब्जेक्ट this और दैट होगा तो tag question जो है उसका सब्जेक्ट आपको इट के रूप में लिखना है। यदि किसी सेंटेंस का सब्जेक्ट these और those word होगा तो आपको tag question का सब्जेक्ट है वो दे लिखना है। यदि बॉडी और वन से बनने वाले कोई प्रोनाउन हो, बॉडी और वन से बनने वाला यदि कोई प्रोनाउन हो तो उसका Tag Question के अंदर सब्जेक्ट जो है वो आपको दे के रूप में लिखना है। तो चलिए देखते हैं अब इनके, इनसे बनने वाले एक दो सेंटेंस। जैसे पहला सेंटेंस लिखा हुआ है I am a teacher, तो यहाँ पर आपको कोई दुविधा नहीं है क्योंकि ये आपका सब्जेक्ट हो गया और ये एम हो गया। यहाँ पर आपकी दुविधा यही है कि एम की नेगेटिव फॉर्म जो है वो आपको ध्यान रखना है, एम प्लस नोट आरंट होता है, तो इसका जो टैग बनेगा वो क्या बनेगा, आरंट आई बनेगा, ये ध्यान रखना है, आरंट आई। इसके अलावा यदि ये इसको नेगेटिव बना दे I am not a teacher, तो इसका जो है Tag Question पॉजिटिव बनेगा और वो बनेगा एम आई। तो ये ध्यान रखना है आपको, बड़ा अच्छा सेंटेंस है। These are cars, तो दीज और दोज जो है उनके लिए दे का प्रयोग करते हैं, तो आर है तो आरंट आ जाएगा और दीज और दोज के लिए क्या आ जाएगा, दे आ जाएगा, तो आरंट दे जो है इसका टैग बन जाएगा। एवरीबॉडी is present there, तो यहाँ पर बॉडी और वन से बनने वाले जो प्रोनाउन होते हैं उनके लिए भी टैग जो है वो किसका प्रयोग करते हैं, दे का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, दे आएगा, तो यहाँ पर इज की जगह यहाँ पर आर आ जाएगा और वाक्य सकारात्मक है इसलिए यहाँ पर नोट हो जाएगा, तो आरंट दे जो है इसका टैग बन जाएगा। इसके अलावा यदि वाक्य जो है वो थिंग से बनता है, एवरीथिंग, समथिंग, एनीथिंग, नथिंग, यानी थिंग से यदि कोई, अ, कोई सब्जेक्ट बना हुआ है तो उसके लिए प्रोनाउन कौन सा काम में लेते हैं, इट काम में लेते हैं। जैसे एवरीथिंग इज गुड हेयर, तो इसका जो टैग बनेगा वो इज नॉट जो है वो इजंट हो जाएगा और एवरीथिंग की जगह क्या लगा देंगे, इट लगा देंगे, तो इसका टैग बन जाएगा इजंट इट। इसके अलावा यदि हम आगे बढ़ें तो यदि वाक्य में ये वाक्य में यदि सब्जेक्ट के रूप में दे रखे हो, जैसे some of us, some of you, some of them, few of या all of, half of, both of, या कोई भी संख्या दे करके उसका परसेंट ऑफ दे रखा हो, मैनी ऑफ, मोस्ट ऑफ, तो इस प्रकार के शब्द यदि दे रखे हों और उनके बाद में यदि अस दे रखा है तो हम उसका सब्जेक्टिव केस वी यूज़ करेंगे। यदि यू दे रखा है तो उसका सब्जेक्टिव केस यू यूज़ करेंगे। यदि देम दे रखा है तो उसका सब्जेक्टिव केस दे यूज़ करेंगे। और यदि कोई प्लूरल नाउन दे रखा है तो फिर हम उसके लिए दे का यूज़ करेंगे। अब इनसे बनने वाले एक दो पर्सन देखते हैं ताकि हम अच्छे तरीके से इसको समझ सकें। Some of them are absent. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सम ऑफ है और यहाँ पर देम लिखा हुआ है, तो देम जो है इसकी जो फॉर्म आएगी सब्जेक्टिव केस दे जो है वो यहाँ लिख देंगे, और यहाँ पर जो है आर है तो क्या आ जाएगा, आरंट आ जाएगा, पॉजिटिव है तो नेगेटिव बन जाएगा, तो इसका Tag Question क्या बन जाएगा, इसका बन जाएगा आरंट दे। इसका टैग क्या बन जाएगा, इसका बन जाएगा आरंट दे जो है इसका Tag Question बन जाएगा। Knowledge of many language is good.
यहाँ पर आप देखोगे तो नॉलेज ऑफ लिखा हुआ है, नॉलेज जो है वो सिंगुलर है, तो यहाँ पर जो है सिंगुलर के लिए यहाँ पर किसका प्रयोग हो जाएगा, इट का प्रयोग हो जाएगा। और यहाँ पर ये वाक्य जो है ये सकारात्मक वाक्य है, तो यहाँ पर इज जो हेल्पिंग वर्ब दे रखी है उसका क्या हो जाएगा, इजंट जो है वो हो जाएगा, इजंट इट इसका tag question बन जाएगा। इसके अलावा हम और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर दे रखा है इम्पेरेटिव सेंटेंस। दो ही प्रकार के सेंटेंस जो है उनका बनता है, एक तो आपका असर्टिव जिसके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव सेंटेंस आते हैं, और दूसरे इम्पेरेटिव सेंटेंस, दो ही वाक्यों के tag question बनते हैं। तो यदि वाक्य पॉजिटिव है तो आपका दोनों प्रकार से टैग जो है वो बन सकता है। आप विल यू भी बना सकते हैं, वोंट यू भी बना सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे वो बना सकते हैं। और लेकिन यदि वाक्य नेगेटिव है तो आपको विल यू ही बनाना है, आप वोंट यू नहीं बना सकते हैं। और यदि वाक्य लेट से शुरू हो, लेटस ऐसे लिखा हो या ऐसे लिखा हो, उसका tag question शैल वी ही बनेगा। तो ये तो और ही आसान है, इसको देखते ही आप जो है शैल वी इसका उत्तर लिख सकते हैं। तो अब इनसे बनने वाले एक दो, अ, सेंटेंस देखते हैं। ऑन द डोर इम्पेरेटिव सेंटेंस है, पॉजिटिव सेंटेंस है, तो इसका आप जो है दोनों प्रकार से इसका tag question बना सकते हैं। आप चाहें तो इसका विल यू बना सकते हैं, आप चाहें तो इसका वोंट यू बना सकते हैं। तो दोनों प्रकार से इसका जो है आप tag question बना सकते हैं। अब लेट्स वाले का जो है आपको पता ही है, इसमें कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है, इसमें आप जो है इसका सेल वी जो है वो बनता है, तो आप इसका सेल वी जो है वो tag question बना सकते हैं। और ये एक प्रश्न है आपके लिए, आप इसका जो है उत्तर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, आपको आता है क्या इसका उत्तर होगा। तो ये प्रश्न जो है मैंने आपके टास्क के रूप में जो है इसको छोड़ दिया है, तो ज़रूर जो है इस वीडियो को अच्छे तरीके से देखें और इसको अपनी कॉपी के अंदर, अपनी नोटबुक के अंदर इसको लिखें और याद करें। निश्चित रूप से इनको पढ़ने के बाद आप जो है वो बहुत अच्छे तरीके से tag question को भरना सीख जाओगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।